हेलो दोस्तों, अगर आप phonepe चलाना चाहते हैं और आपका एज 18 साल नहीं है तो कैसे आप लोग phonepe पर अकाउंट बना करके phonepe से पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। क्योंकि phonepe में एक नया अपडेट आया है जिससे कि अगर आपके बैंक से एटीएम नहीं मिला है, आपका बैंक में अकाउंट भी नहीं है, फिर भी आप phonepe चला सकते हैं बहुत ही आसानी से। दोस्तों जो तरीका मैं बताने वाला हूँ शायद से आप लोगों को पता होगा, अगर पता है तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको नहीं पता है तो आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों phonepe में जो नया ऑप्शन ऐड हुआ है उसके लिए क्या करना है, आपको phonepe को ओपन कर लेना है, अपना अकाउंट वगैरह सब सेटअप कर लेना है, फिर आपको प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जब आप प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको पेमेंट मेथड्स में बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा। तो आपको एक दिखेगा phonepe वॉलेट का ऑप्शन, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करते ही देख सकते हैं आ चुका है आपके सामने एक ऑप्शन अपग्रेड वॉलेट, मतलब आपको आपका वॉलेट अपग्रेड करना है। अपग्रेड वॉलेट करने से क्या फ़ायदा होगा, चलिए इसके अंदर चल के देखते हैं। देख सकते हैं वाई अपग्रेड माई वॉलेट, मतलब कि मुझे क्यों अपना वॉलेट अपग्रेड करना है, यहाँ पर दिख रहा है। तो top up with up to 2 lakhs, मतलब आप अपने वॉलेट का जो लिमिट है 2 लाख तक कर सकते हैं, जो कि अभी मेरा 10,000 है। 10,000 रुपये मैं रख सकता हूँ अपने वॉलेट में, जो अभी का मेरा मिनिमम अपग्रेड हुआ है, मतलब मिनिमम के वासी बोल सकते हैं। और जब मैं इसको अपग्रेड कर लूँगा तो 2 लाख रुपए तक मैं इसमें रख सकता हूँ। और देख सकते हैं withdraw money to your link bank account, मतलब मैं अपने वॉलेट का पैसा अपने बैंक अकाउंट में ईजिली ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। वॉलेट को अपग्रेड करने के लिए आपको 5 इजी स्टेप्स को फॉलो करना होगा। पहला देख सकते हैं आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, उसके बाद आपको एड्रेस डिटेल्स में डालना है, फिर आपको पर्सनल डिटेल्स डालना है। वीडियो कॉल पर जो एजेंट रहेगा उससे वीडियो कॉल पर आपका वीडियो वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका वॉलेट अपग्रेड हो जाएगा। अब दोस्तों अगर आपका एज 18 साल नहीं है तो मे बी आपके पास पैन कार्ड भी नहीं होगा। जो लोग माइनर पैन कार्ड बनवा लिए उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर आपका एज 18 साल नहीं हुआ तो आपके पास पैन कार्ड भी नहीं होगा। तो इस सिचुएशन में क्या करिएगा, आप लोग अपने फैमिली में किसी का भी पैन कार्ड होगा तो आप लोग उन्हीं से जो उनका डिटेल लगेगा, जो भी डिटेल यहाँ पर मांगा जा रहा है, पैन कार्ड, आधार कार्ड, सब कुछ आप अपने फैमिली मेम्बर का जिनका पैन कार्ड होगा उनका डिटेल्स डाल करके आप लोग अपना वॉलेट अपग्रेड कीजिएगा। तो चलिए मैं अपना वॉलेट अपग्रेड करता हूँ और बताता हूँ कैसे आपको अपग्रेड करना है। तो अपग्रेड वॉलेट के ऊपर क्लिक करना है आपको, और यहाँ पर देख सकते हैं आपको पैन कार्ड नंबर डालना होगा, तो मैं अपना पैन कार्ड नंबर डाल देता हूँ। फिर आपको यहाँ पर आपका नाम डालना होगा, जो भी फुल नेम होगा आपके पैन कार्ड पर वही आपको डाल देना है। फिर उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालना है और आपको यहाँ पर वेरीफाई पैन डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर वेरीफाइंग पैन डिटेल्स देख सकते हैं और PAN is verified, PAN card मेरा वेरीफाई हो चुका है। तो यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए आ चुका है और यहाँ पर मैं I agree के ऊपर क्लिक करूँगा, जो इंग्लिश बाय डिफ़ॉल्ट सेट है, इसी को मैं I agree के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर आधार कार्ड का जो 12 अंक होता है, मतलब आधार नंबर, उसको डालना है। अगर आपका आधार नंबर नहीं मिला है तो आप वर्चुअल आईडी से भी इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो मैं अपना आधार नंबर डालता हूँ।
फिर आपको वेरीफाई आधार डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना होगा और जो मोबाइल नंबर रजिस्टर रहेगा आधार कार्ड में, जो नंबर लिंक रहेगा उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर मैनुअली डालना पड़ेगा। अब दोस्तों ओटीपी डालने के बाद आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है और देख सकते हैं मेरा आधार कार्ड भी वेरीफाई हो चुका है। तो मेरे आधार कार्ड में जो भी एड्रेस है वो यहाँ पर आ चुका है, ऑटोमेटिकली यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो आप लोग एड्रेस सेम रहने दीजिएगा, फिर प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, आपको कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। अब दोस्तों आपके सामने आ जाएगा आपका पर्सनल डिटेल्स डालने के लिए, तो आप लोग यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स भी डाल दीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स डालने के बाद मैं प्रोसीड के ऊपर क्लिक करूँगा और देख सकते हैं मेरे सामने आ चुका है यहाँ पर वीडियो वेरिफिकेशन का जो स्टेप है वो आ चुका है। तो यहाँ पर करना क्या है, मुझे वीडियो कॉल करना होगा, तो चलिए वीडियो कॉल करते हैं। स्टार्ट वीडियो वेरिफिकेशन के ऊपर क्लिक करते हैं। दोस्तों वीडियो वेरिफिकेशन के लिए जिनका पैन कार्ड आप लोग यूज करेंगे अपने फैमिली मेम्बर में, उन्हीं को वीडियो कॉल पर बात भी करना होगा। तो पैन कार्ड और जिनका आप पैन कार्ड यूज कर रहे हैं दोनों लोग होने चाहिए जब आप वीडियो वेरिफिकेशन का प्रोसेस कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर टिक करके फिर I am ready के ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों देख सकते हैं वीडियो कॉल पर एजेंट से बात करने के बाद मेरा जो वीडियो कॉल का प्रोसेस था वो कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है your details are under review, the verification usually takes up to three days, मतलब तीन दिन का टाइम लगेगा इसको कंप्लीट होने में, तब तक आपको वेट करना है। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो अपग्रेड वॉलेट का ऑप्शन आया था उसमें मेरा वेरिफिकेशन इन प्रोसेस, मतलब कि मैंने वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लिया है और phonepe द्वारा इसको अभी प्रोसेस में रखा गया है। तो जैसे ही मेरा वेरिफिकेशन जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है तो मेरा जो वॉलेट अपग्रेड हो जाएगा। मैं अपने वॉलेट में दो लाख रुपए तक रख सकता हूँ। दोस्तों जब आप लोग अपने फैमिली मेम्बर में से किसी का भी डिटेल यूज करके phonepe पर वॉलेट अपग्रेड कर लेंगे तो आप भी दो लाख रुपए तक अपने वॉलेट में रख करके कहीं पर भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आप phonepe चलाना चाहते हैं और आपका एज अट्ठारह साल नहीं है तो आप बहुत आसानी से चला सकते हैं। और दोस्तों ये एकदम लीगल तरीका है, कोई भी फेक नहीं है। और यहाँ पर मैंने पूरा प्रोसेस आपको कंप्लीट करके दिखाया। वीडियो वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है सिक्योरिटी पर्पज़ की वजह से मैंने उसको स्किप कर दिया है, बट आप लोग अपना वीडियो वेरिफिकेशन बहुत आसानी से कर सकते हैं। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक पर, तब तक के लिए टेक केयर।